एलो स्टुडेंट्स चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास 11 चेप्टर नमर फर्स्ट एक्सरसाइज 1.5 का कुस्चन नमर 5 ड्रो एप्रोपीरियेट बेंड डाइग्राम फॉर इच ऑफ दा फॉलॉइंग हमें क्या करना है बेंड डाइग्राम बनाना है ओके तो बेंड डाइग् अम दिया यूनियन बी का कमपलिमेंट ऊके तो बेंड डाइग्राम के लिए मैंने आपको बताए था की रیک्टेंगल में जो हम बनाते हैं ओर रेक्टेंगल में क्या होता है बीटा यूनिवर्सल सेट यह न हमारा हो गया हमने बना दिया ए और ये हो गया हमारा बी ओके इसका नाम हमने डाल दिया मालो ये ए हो गया हमारा और ये हो गया बी और ये हो गया हमारा यू ओके अब ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है ए यूनियन बी में पूरा कम्पलीटली आ जाता है बट इसका हमें compliment निकालना है compliment में हमारे पास क्या होगा बोलो बिटा compliment में हमारे पास यह नहीं होगा यह वाला छोड़ करके और पूरा आ जाएगा कितना होगा देखो इसको हम shaded करके दिखा देंगे ऐसे करके shaded portion में यह पूरा हो जाएगा मेरा union का मतलब होता है पूरा complete collection यानि हिंदी में इसको शंग समुच्चे भी बोलते हैं हम this is my union B का intersection अब second part देखते है second part क्या है इसकेंड पार्ट में भी हमें A intersection A complement intersection B का complement ओके चलिए इसमें भी हम bend diagram बनाएंगे इसे ही बनाना होगा ठीक है इसमें भी हमें क्या करना है एक A होगा हमारा एक set B होगा ओके तो इसमें क्या करना है कि यह होगा हमारा A और यह होगा हमारा B और इसको बोलते हैं हम union set आपको मालूम है एक dash क्या होता है U में से A को minus कर दिया जाता है और B dash यानि B complement क्या होगा U में से B को कर दिया जाएगा तो इसका भी क्या डाइग्राम बनेगा एरो डाइग्राम अगर बनाते हैं हम तो हमारे पास सेम जो हमने A में बनाया है बिलकुल आपको वही condition मिलेगी कोके एड़ कर दिखते हैं आपआप पैंसिल द्वारे अगरण से कर सकते हैं आप कलर से इसको कर सकते हैं पोके शुटेंट इस ही इज माय राइड आनसर यह हो गया हमारा right answer ओके बिल्कुल same ही बनेंगे दोनों में यह हमारे हो गया second part अब हम देखते हैं इसका third part third part क्या है इसका बटा third part भी देख लेते हैं third part में हमें दिया हुआ A intersection B का compliment क्या लेना है A intersection B का compliment ओके यह जो question लिखा हुआ है question में यह लिखा है compliment है A intersection B का compliment compliment इसको भी देखिए कैसे बनाएंगे हम यह draw करना है हमें चलिए थोड़ा जल्दी देखते है universal set हो गया हमारा यह ओके हमें एक set A लेना है और एक set B लेना है ओके अब इसमें क्या करना होगा कि A intersection B तो A intersection B तो यह हो गया लेकिन इसका compliment तो यही बचेगा बस और पूरा सेड़ेड हो जाएगा यह देखो इसको A डाल दीजिए यह B हो गया हमारा तो यह पूरा हो जाएगा compliment का मतलब क्या होता है बिल्कुल just opposite होता है A intersection B जो होगा मेरा वो नहीं आएगा ओकी यह हो गया हमारा राइट आंसर इसमें क्या बचेगा मेरे पास केवल यह वाला A intersection B का compliment हो गया अब देखते हैं हम फूर्थ पार्ट इसका लास्ट पार्ट है क्या है बिटा A Complement Union B Compliment अब A और B का Union का क्या करना है Compliment लेना है तो इसमें भी हम Ben Diagram बनाके आपको बता देते हैं सेम ऐसे ही बनेगा U और यह हो गया हमारा A और यह हो गया B ठीक है इसमें भी बिल्कुल सेम होगा क्योंकि A Compliment का मतलब क्या होगा U में से हमने A को माइनस कर दिया ओके जब U को माइनस कर दिया मेरे पास क्या बचेगा इधर वाला यह बचेगा और इसको हमें लेना नहीं है क्योंकि यह Compliment लिया हुआ है इनोंने तो हमें लेना क्या है इंटरसेक्शन Compliment का क्या लेना है इंटरसेक्शन यह हो गया हमारा केवल हमारे पास क्या बचा हुआ है इंटरसेक्शन वाला यह पोर्शन इस इस देखते हैं क्यूंकर 6 देखेंज इस्टरेंट क्यूंकर 6 हमारा क्या है लेट यू वी दा सेट अफ आल ट्रैंगल्स इन ए प्लैन इफ ए इज दा सेट आफ ओल ट्रैंगल्स विद एट लीष्ट वन एंगल दिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री पूंचा है तो आपको मालूम है कि हमें बिल्कुल जस्ट लिखना अगर यह कह रहा है डिफरेंट किस से 60 डिगरी से तो हम एक कॉंप्लिमेंट लेंगे वो 60 डिगरी का होगा और जिस एंगल में इच एंगल 60 डिगरी होता है उसको हम क्या बोलते हैं वेटा इकी लेटरल ट् ट्राइंगल ओके कैसा होगा यह है हमारा इकी लेटरल ट्राइंगल इसमें कैसे ट्राइंगल होंगे इकी लेटरल ट्राइंगल ओके स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट question number 7 question number 7 क्या है यह जो हमारा question number 7 है देखिए fill in the blanks to make each of the following true statement a union of a का compliment अगर हमें लेना है compliment लेना है तो u में से minus करते हैं यह को तो a union of a का compliment किसके equal होगा वेटा union की किसके equal हो जाएगा union ओके five dash intersection a यह क्या होता है वेटा मालूमें किसके equal होगा a किसके equal हो जाएगा a क्योंकि यह five dash होता है यह null set होता है अब a intersection a compliment intersection a compliment लिया हुआ है हमने इसमें से इसका क्या common होगा तो यह just ऑपोजेड होते हैं नहीं होते हैं तो इस में से कुछ भी common नहीं Peak हो क्या मिलेगा five j is a null set ओके फॉर्त वाले में क्या है है इů का commitment इंटर्सेक्षाट ए यू का couple in और A का लेना pret hug मतलब एक ही मिनस किया तो क्या वज हो चीरो टो कैसा हो गया यह null set हो गया वी this my right answer okay students यह exercise हमारी complete होती है 1.5 यद कोई भी problem हो तो आप comment section में comment करके पूछ सकते हैं otherwise channel को subscribe करें like करें video को share करें and अपने दोस्तों के साथ share करें thanks for watching my video